आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन सांभर, जो कि साउथ की फेमस डिश है। इसके बिना वहाँ का खाना अधूरा रहता है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं दीपा, मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बनाएंगे सांभर बिल्कुल साउथ इंडियन तरीके से, जैसे साउथ में बनाई जाती है। तो सबसे पहले हमें चाहिए अरहर दाल, इसको तूर दाल भी बोलते हैं। यहाँ पर मैंने लिए आधा कटोरी से भी कम, चम्मच से नापें तो पाँच चम्मच। सबसे पहले इसको भिगो देंगे कम से कम आधा घंटे के लिए। भिगोने से ये दाल जल्दी पक जाएगी और अच्छे से फूलेगी। सांभर बनाने के लिए दाल का इस्तेमाल कम होता है, सब्जियां ज़्यादा डाली जाती हैं। तो यहाँ पर हम दाल को भिगो देते हैं। तो तुरंत सांभर बनानी है और आप दाल नहीं भिगो पाए हैं तो आप गर्म पानी में दस मिनट के लिए भिगो दीजिए, तो भी वो फूल जाएगी। तो हम छोड़ देते हैं यहाँ पर आधे घंटे के लिए। अब हमें चाहिए इमली। मैंने यहाँ ली है इमली गूदे वाली, इसमें बीज नहीं है, मार्केट में इजीली मिल जाती है। अगर आपके पास इमली नहीं है तो इसकी जगह आप आमचूर पाउडर या नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम आधे घंटे के लिए भिगो देते हैं। आधा घंटा हो चुका है। ये देखिए दाल यहाँ पर फूल चुकी है, इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया फूल गई है ना। अब इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दाल को भिगोने का एक रीज़न ये भी होता है कि इससे गैस की भी बचत होती है और टाइम की भी बचत होती है। अगर हम इसको भिगोते नहीं तो कम से कम आठ दस सीटियाँ लगानी पड़ती और गैस भी बहुत वेस्ट होती। अब ये दो तीन सीटी में ही दाल पक करके तैयार हो जाएगी। दाल को इधर कुकर में मैंने डाल दिया है और इसमें डाला है एक बड़ा वाला गिलास भर करके पानी। सांभर पतली होती है, इसलिए जितना आप दाल बनाने के लिए पानी डालते हैं उसे ज़्यादा ही डालना है। एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी, बस। इसके अलावा इसमें कोई मसाले नहीं डालने। यहाँ पर कुकर में हमने लगानी है तीन से चार सीटी। जितनी सीटियाँ आप दाल पकाने के लिए लगाते हैं उससे एक सीटी ज़्यादा लगा लें, क्योंकि सांभर की जो दाल होती है एकदम घुटी हुई होती है। तो यहाँ पर तीन चार सीटियाँ आ चुकी हैं। गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ। अब मैंने यहाँ पर लिया है दो प्याज, लौकी, कद्दू यानी कि पेठा, एक बैंगन, सहजन की फलियाँ। सहजन की फलियाँ बहुत पौष्टिक होती हैं, ये विटामिन सी से भरपूर होती हैं, तो ये हमें ज़रूर खानी चाहिए। और साउथ में जो सांभर बनती है वो इनसे ही बनती है। चार से पाँच लाल मिर्ची सूखी हुई, लहसुन अदरक का पेस्ट। गैस पर इधर चढ़ा देते हैं कढ़ाई, इसमें डाल दिया ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के राई यानी कि सरसों। जैसे ही तड़कने लगे डाल देंगे करी पत्ता। अब डालेंगे लाल मिर्ची, प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट। पत्ते के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, बालों के लिए, स्किन के लिए, डायबिटीज़ के लिए तो रामबाण इलाज है। साउथ में जो भी चीज़ बनती है उसमें करी पत्ता तो ज़रूर जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी बहुत होते हैं, तभी वहाँ के लोगों के बाल काले लंबे घने होते हैं।
मैं तो इसका शैम्पू भी बनाती हूँ और ऑयल भी बनाती हूँ, हेयर पैक भी बनाती हूँ। अगर आपको चाहिए हो तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपको बनाना ज़रूर बता दूँगी। आप करी पत्ता अपनी डाइट में शामिल करते हैं और इसको अपने रूटीन में ले लेते हैं तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो चलिए करी पत्ते के बारे में बहुत सारी बातें हो गई। अब यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच हींग। हींग सांभर में ज़रूर डालना, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है, खाने को भी डाइजेस्ट अच्छे से करती है। आपको अपनी हर वीडियो में कोई ना कोई आयुर्वेदिक नुस्खा ज़रूर बताती हूँ जो कि बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं, तो आप उनको फॉलो करें और उनके फ़ायदे उठाएं। आज मैंने आपको करी पत्ते के फ़ायदे बताए, ये वाकई में बहुत फ़ायदेमंद होता है, आप इसको यूज़ ज़रूर करें। अब यहाँ पर डालेंगे दो टमाटर बारीक कटे हुए, इनको थोड़ा सा भून लेते हैं। करी पत्ता डालने से कितना टेस्ट बढ़ जाता है, इसमें खुशबू बहुत अच्छी आ रही है मसाले में। तो अब डाल देते हैं इसमें मसाले। टमाटर भुन चुके हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, हल्दी हम पहले दाल में भी डाल चुके हैं इसलिए थोड़ी डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्ची। यहाँ पर जाएगी एक सीक्रेट चीज़, साबुत धनिया, एक से डेढ़ चम्मच, एक चम्मच नमक। नमक थोड़ा ध्यान से डालें, हम दाल में भी डाल चुके हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। इन सबको कर देते हैं मिक्स। साबुत धनिए से ना सांभर का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आपने होटल में या रेस्टोरेंट में खाई होगी, उसमें भी साबुत धनिया पड़ा होता है। आप ध्यान से जब भी खाएं तो नोटिस ज़रूर करें। मसाला भुन चुका है, अब इसमें सारी सब्जियां डाल देते हैं। अगर आपको साउथ जैसी सांभर बनानी है, होटल जैसी सांभर बनानी है, तो आप इसी तरीके से बनाएं। दाल को अलग पकाएं, सब्जियों को अलग बनाएं। अगर आप सब्जियों को दाल के साथ ही डाल देंगे तो इनका हलवा बन जाएगा और वो टेस्ट नहीं आएगा और सब्जियां उसमें दिखाई नहीं देंगी। बहुत बेकार सांभर बनती है। आपने होटल्स में भी खाई होगी, रेस्टोरेंट में भी खाई होगी, उसमें सब्जियां दिखाई देती हैं। तो चलिए यहाँ पर सब्जियों को कर देते हैं मिक्स। साउथ का जो खाना होता है ना, बहुत हेल्दी होता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियाँ यूज़ होती हैं। जो भी चीज़ उसमें यूज़ होती है सब हेल्दी होती हैं, जबकि चाइनीज़ फूड बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है। तो साउथ इंडियन खाना तो आप हफ्ते में एक दो बार ट्राई कर लें, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। इनफैक्ट आपकी बॉडी की सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं, इतनी सारी सब्जियों का यूज़ होता है। अब यहाँ पर हम डालेंगे दो चम्मच सांभर मसाला। ये मैंने मार्केट वाला ही यूज़ किया है, एम डी एच का। नेक्स्ट टाइम मैं आपको खुद से घर पर मसाला बना करके दिखाऊंगी, इसकी वीडियो भी डालूंगी कि आप घर पर सांभर मसाला कैसे बना सकते हैं। इन सबको कर देते हैं मिक्स। मसाले और सब्जी भुन चुकी हैं अच्छे से। अब इसमें डाल देते हैं पानी। यहाँ पर पानी मैं कढ़ाई भर करके डालूंगी, क्योंकि सांभर पतली ही अच्छी लगती है, वो जो गाढ़ी सांभर हो जाती है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। यहाँ पर पानी मैंने केतली में पहले से ही गर्म किया हुआ है, ताकि गैस की भी बचत हो और टाइम की भी बचत हो।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर कढ़ाई भर करके पानी डाल दिया है। अब इनको पंद्रह मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब चेक करते हैं पंद्रह मिनट बाद, आप बीच बीच में चेक करते रहें। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं अभी। परफेक्ट। ये देखिए सब्ज़ी यहाँ पर पक चुकी हैं, ओवर कुक नहीं हुई हैं, अभी थोड़ी सी साबुत सी दिख रही हैं। इनको हल्का हल्का मैश कर देना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना। जैसे मैं कर रही हूँ आप वैसे कर लें, बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्का हल्का करना है। ये देखिए सब्ज़ी यहाँ पर पक चुकी हैं। अब जो दाल हमने पहले से पका के रखी है ना, वो इसमें डाल देते हैं। ये देखिए दाल जैसी हम लोग खाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा पकाना है, जैसे कि मैंने पकाई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा है और दाल की कम है। सांभर ऐसे ही बनती है, दाल कम डाली जाती है और सब्जियाँ ज़्यादा होती हैं। तो चलिए सारी दाल हम यहाँ पर डाल देते हैं। अगर आपकी सांभर गाढ़ी हो गई है तो आप उसमें गर्म करके थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। मैं डालेंगे इमली का पानी, जो इमली मैंने पहले भिगो के रखी थी ना, बस उसको छान करके उसका पानी निकाल लिया है, इसमें वो डालना है। आपको जितनी खट्टी पसंद हो आप उतना ही पानी डालें इमली का। इसको कर देते हैं मिक्स और एक मिनट के लिए और पका लेते हैं ताकि दाल और सब्जियां आपस में मिक्स हो जाएं। तो एक मिनट हो चुका है, गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ। अब इसमें डालेंगे हरा धनिया। परफेक्ट, यहाँ पर बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, होटल स्टाइल बढ़िया सांभर बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। तो फ्रेंड्स अब आप इसको IDLI के साथ, DOSA के साथ, चावल के साथ जैसे चाहे वैसे एंजॉय करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। पसंद आए तो भी कमेंट करें, ना पसंद आए तो भी कमेंट करें, कोई बात नहीं है। कम से कम मुझे पता तो चलेगा कि मेरे व्यूअर्स को मेरी रेसिपी पसंद आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सांभर बनकर के तैयार हो चुकी है, लग रही है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए इसी के साथ लेते हैं हम विदा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए Thank You. और खाओ पियो मस्त रहो।